कि बस लेवल पर दिखें उस लेवल तक लेकि जाना है अभी जैसा कि हो रहा है इस टाइम पर पिन बिलकुल इसी लेवल पर है और जब यह इस लेवल में पहुंच जाए उसके बाद इसको अपने यह जो स्क्रू है इसको क्लॉकवाइस घुमाना है वन एड़ डिग्री मतलब वन एड़ रोटेशन पहले एक कंप्लीट हो गई उसके आधी और तो इतने आपको घुमाओगे थोड़ी सी पेन आगे निकल के आई होगी इससाब से जब घुमाद होगे तो यह मतलब यूजरी होता है कि ऐसी इस सेटिंग पर आपकी बाइक बहुत इच्छे चल रही होती है लेकिन अभी भी मैं यह बोलूँगा कि आप जरूरी नहीं है कि हर किसी की बाइक में हर एयर फ्यूमिक्सर आपके लिए स फ्यूमिक्सर आपके अब मैं बजाता हूँ कि इसको जब हम तीन इसकी चूरी आखोलेंगे इसकी तीन चूरियां इस तरह इस तरह एक और दो और तीन इसका तीन चूरियां इसकी खोलेंगे तो यह अपनी औरिजिनल सेटिंग में आ जाएगा देख सकते हैं इने फ्लैटेट स्कूर्राइवर के साथ ओपन करना है तो यह बिल्कुल असानी से खुल जाएगा अब देख सकते हैं तो यह अभी क्लीन करना पैट्रोल के साथ तो यह स्मॉल भी वाला भी अब निकाल सकते हो इसी तरीके से तो यह बार आजएगा वह बार आगया तो अब हमें यह इस पूरे कार्बॉलेटर की क्लीनिक करनी है यहां से यह अपका एक्सटेटर केबल यह एरिया जो आपका इंजन को हावा एंड लोकी एर और पेट्रोलर देता है तो यह अब किसी काबॉलेटर क्लीनिक हो गया हैं तो कि यह जयर आप गिन कर लीजिये इस में एसे पैत्रोन डाल के हुआ है यह ऐसे क्लीनग जाएगा तो एक में जयर भी क्लीन कर लागी है कि इस ऐसे अभी submit कर लीजी है तो इस वर्टिट का क्लीन होना बहुत ज़रूर ही है तो अगर इसमें मलब की वेस्ट पैट्रोल स्पाइप से बाहर नहीं आया तो फिर यह इसमें अंडरी कटा हो जाता जिसके जैसे नहीं से मिसिंग करना शुरू कर देगा इंजन तो अभी हमने ये क्लीन कर लिया है तो अभी हमें इसकी दुबारा से मनलब की हमें यह जोडना जैसे पहले था तो सारे पार्ट्स हमें जोडना है तो लेट्स टूट काईज तो गैसी दोनों जेट्समें लगा लिए तो जैसे आपने निकाले थे आप वैसी लगा सकते हो तो अभी में काम क्या है अपना में काम है